Assalamualaikum everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. As you all know that last seven video lecture से हमने HEC HAT exam के मोस्ट रिपीटेड टफ क्वेश्चंस की एक सीरीज स्टार्ट की थी, तो आज हम उस सीरीज का पार्ट एट डिस्कस करने जा रहे हैं। पार्ट एट में जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन होगा वो रेशियो एंड प्रोपोर्शन वाले चैप्टर से रिलेटेड होगा और ये रेशियो प्रोपोर्शन का इस चैनल पे टेंथ लेक्चर होगा। प्रीवियस पार्ट्स के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें कर लें। रिसेंट पास्ट पेपर के अंदर से जो क्वेश्चन लिया गया है मोस्ट रिपीटेड है और अक्सर एग्जाम्स में पूछा गया है। P pays Q a sum of rupees 150 using coins of 2, 5 and 10। वो कह रहा है P ने Q 2 rupees coins में, 5 रुपीज़ कॉइन्स में और 10 रुपीज़ कॉइन्स में। हमें नहीं पता 2 वाले कॉइन्स कितने हैं, 5 वाले कितने हैं, 10 वाले कितने हैं। टोटल अमाउंट पता है, टोटल अमाउंट 150 है। He uses a total of 50 coins। वो कह रहा है तमाम कॉइन्स को अगर आप सम करें तो वो 50 कॉइन्स बनते हैं। If the ratio of if the ratio of 2 and 5 coins used is 5 ratio 2, वो कह रहा है दो वाले सिक्कों की और पांच वाले सिक्कों की अगर आप रेशो लें तो वो 5 रेशो 2 आती है। Then determine how many coins of tens are used। तो हमें बताइए इस टोटल ट्रांजैक्शन में को चार ऑप्शन शो किए गए हैं, एक कॉइन यूज हुआ है या फिर फोर कॉइन यूज हुए हैं या फाइव कॉइन्स यूज हुए हैं या टू कॉइन्स यूज हुए हैं। इस क्वेश्चन को भी हम दो मेथड से सॉल्व करेंगे और प्रेफर हम ट्रिक सॉल्यूशन ही करेंगे क्योंकि कन्वेंशनल सॉल्यूशन बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा और पेपर में इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि हम इतना ज़्यादा लेंथी सॉल्यूशन फॉलो नहीं होता कि हम इतना ज़्यादा लेंथी सॉल्यूशन फॉलो अप करें। तो एक्सप्लेन मैं दोनों कर दूंगा, लेकिन प्रेफर आपने ट्रिक वाला सॉल्यूशन ही करना है ताकि आपका पेपर में टाइम सेव हो सके। तो दोनों को सॉल्यूशंस को हम वन बाय वन करके सीखते हैं। ये आपके सामने वही क्वेश्चन की स्टेटमेंट शो की गई है। सबसे पहले हम अज्यूम कर लेते हैं कि जो नंबर ऑफ टू रुपीज़ कॉइन्स हैं वो एक्स हैं। ये एक्स क्या है कि मेरे पास लेट सपोज दो रुपए वाले पंद्रह कॉइन है तो ये एक्स की वैल्यू पंद्रह होगी, मैं अज्यूम कर रहा हूँ। कॉइन्स हैं उनकी तादाद एक्स मैं अज्यूम कर रहा हूँ। इसी तरह number of five rupees coins जो हैं उनको मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि उनकी तादाद वाई है, और नंबर ऑफ टेन रुपीज़ coins जो हैं उनकी तादाद मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि वो जी है। तो एक्स वाई जी ये हमारे पास उन कॉइन्स के नंबर्स हैं।
पहली कंडीशन देखिए, उसने कहा है सम ऑफ, देखिए उसने कहा है सम ऑफ 150 रुपीज। 150 रुपीज के सम के लिए आप इसको मेंशन कर सकते हैं 2 मल्टीप्लाई बाय जो दो रुपए वाले कॉइन्स की तादाद है x plus 5 multiply by 5 rupees वाले कॉइन्स की तादाद y plus 10 into ten rupees वाले कॉइन्स की तादाद दैट इज z। इन सबको सम कर तो आप लिख सकते हैं two x plus five y plus ten z is equal to one fifty. ये हमारे पास पहली इक्वेशन आ चुकी है। फिर वो कह रहा है he uses total of 50 coins, यानी कि तीनों कॉइन्स को अगर आप सम करें, एक्स वाई जी को आप सम करें तो टोटल आपके पास 50 कॉइन्स बनेंगे। तो दूसरी इक्वेशन क्या बनेंगे, तो दूसरी इक्वेशन क्या बनेगी, x plus y plus z is equal to 50, यानी कि टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स मेरे पास 50 हैं। तो तीनों की तादाद को अगर मैं सम करूं तो वो 50 आना चाहिए। तो ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन आ चुकी है। नेक्स्ट कंडीशन देखिए, उसने कहा है ratio of 2 and 5 coins used is 5 ratio 2। वाले जो कॉइन्स हैं उनकी तादाद है एक्स और 5 वाले जो कॉइन्स हैं उनकी तादाद है वाई। तो आप इसको रेशियो फॉर्मेट में लिख सकते हैं x ratio y is equal to 5 ratio 2, ये हमें गिवन है। अब यहां से आप इसको फ्रैक्शन फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, x by y is equal to 5 by 2। अब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, 2 और एक्स कर दें, 2 और एक्स आपस में मल्टीप्लाई होंगे, 5 और वाई आपस में मल्टीप्लाई होंगे। तो आप लिख सकते हैं two x is equal to five y, five y को आप लेफ्ट पर लेकर आए तो two x minus five y is equal to zero, ये आपके पास तीसरी इक्वेशन आ जाएगी। अब आपके पास तीन इक्वेशंस आ चुकी हैं, two x plus five y plus ten z is equal to one fifty equal to one fifty, दूसरी इक्वेशन है x plus y plus z is equal to fifty और तीसरी इक्वेशन है two x minus five y is equal to zero. तीन ही आपके पास अननोन्स हैं, एक्स, वाई और z, हमें सिर्फ z की वैल्यू बतानी है। तो आप इन तीनों इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके एक्स, वाई, z की वैल्यू निकाल सकते हैं। यही मैं आपको बता रहा था कि ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस को इसलिए प्रेफर करेंगे कि उससे हमारा आंसर जल्दी आ जाएगा। इन तीनों इक्वेशंस को अगर आप साइमल्टेनियसली सॉल्व करें तो x की वैल्यू आपके पास 35 आती है, y की वैल्यू 14 आती है, z की वैल्यू 1 आती है। यानी कि 2 वाले जो कॉइन्स हैं वो 35 हैं, y वाले कॉइन्स 14 हैं और z वाले कॉइन्स 1 है, यानी कि 10 वाले कॉइन्स। तो हमारे पास ऑप्शन डी यहाँ पर, तो हमारे पास ऑप्शन डी यहाँ पर आंसर आएगा। इस सॉल्यूशन को हम इसलिए प्रेफर नहीं कर रहे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है। इसको इलेबोरेट करने का मकसद ये है कि अगर इसी तरह की कोई सिमिलर स्टेटमेंट आ जाती है, कॉइन से रिलेटेड कोई दो कॉइन्स वाला सवाल आ जाता है, तो आप इसी फॉर्मेट पे उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि दो इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करने इक्वेशंस इजीली सॉल्व की जा सकती हैं। तीन इक्वेशंस के लिए मुश्किल होगा, तो इसलिए हम इसका ट्रिक सॉल्यूशन प्रेफर कर रहे हैं।
अब ये आपके पास ट्रिक सॉल्यूशन के लिए हम देखते हैं कैसे करके सॉल्व करेंगे। वो कह रहा है the ratio of two and five coins used is five ratio two. तो आप सबसे पहले rupees two ratio rupees five लिखेंगे और उसके नीचे आप फाइव रेशियो टू मेंशन कर देंगे। जो रुपीज़ टेन है वो हमने साइड पे लिखा, टेन है वो हमने साइड पे लिखा हुआ है। अब आपने करना यह है कि जो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं उन्हीं ऑप्शंस को वन बाय वन करके यूज करना है और क्वेश्चन का आंसर इजीली आ जाएगा। देखिएगा कैसे आता है। सबसे पहले हमें ऑप्शन ए में बताया गया है कि टू यानी कि टेन वाले कॉइन्स टू हैं, तो हम टेन वाले कॉइन्स के नीचे उनकी तादाद टू टू होंगे, तो इट मींस टू और फाइव वाले जो कॉइन्स होंगे वो बाकी फोर्टी एट बचेंगे। कैसे पता चला फोर्टी एट बचेंगे? क्योंकि टोटल कॉइन्स उसने कहा है पचास हैं, तो अगर हमने टेन रुपीज वाले दो कॉइन्स अज्यूम कर लिए हैं तो बाकी कॉइन्स फोर्टी एट बचने चाहिए, तो हम इसके नीचे फोर्टी एट लिख देते हैं। अब यहाँ एट लिख देते हैं। अब यहां आपने ये देखना है कि जो रेशो का सम है फाइव प्लस टू वो कितना आता है, सेवन। क्या ये नंबर फोर्टी एट जो है सेवन पर कंप्लीटली डिविजिबल है? अगर तो कंप्लीटली डिविजिबल है तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, अगर कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है तो फिर ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जो कॉइन्स हैं वो डेसिमल में नहीं हो सकते। मैं ऐसे नहीं कह सकता मेरे पास फोर पॉइंट फाइव कॉइन्स हैं। कॉइन्स का एक कंप्लीट इंटीजर में आंसर आएगा, डेसिमल में नहीं आ सकता। तो क्या फोर्टी एट फाइव प्लस टू यानी कि सेवन पे कंप्लीटली डिविजिबल है? बिल्कुल नहीं है। आप ऑप्शन ए को क्रॉस कर देंगे कि अगर मैं टेन रुपीज वाले टू कॉइन्स लूं तो मेरे पास बाकी कॉइन्स के लिए टू और फाइव वाले कॉइन्स के लिए फाइव रेशियो टू डिवाइड नहीं हो रहा, तो आप ऑप्शन ए को क्रॉस कर देंगे। नेक्स्ट वैल्यूज पे जाते हैं। ऑप्शन बी में वो कह रहा है फोर, तो मैं टेन रुपीज वाले फोर कॉइन्स ले लेता हूं। अगर टेन रुपीज वाले मैं फोर कॉइन्स अज्यूम करूं तो मेरे पास टू करूं तो मेरे पास टू और फाइव वाले कितने कॉइन्स बच जाएंगे? फोर्टी सिक्स बच जाएंगे, क्योंकि टोटल पचास है। अब क्या फोर्टी सिक्स सेवन पे कंप्लीटली डिविजिबल है? सेवन क्या है? रेशियो का सम है फाइव और टू का। फोर्टी सिक्स सेवन पे कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है, डेसिमल में आंसर देता है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। ऑप्शन जाएं, उसमें कह रहा है फाइव, तो अगर मैं टेन रुपीज वाले फाइव कॉइन्स अज्यूम करता हूं तो मेरे पास बाकी टोटल में से कितने कॉइन रह जाएंगे? फोर्टी फाइव कॉइन्स रह जाएंगे, जो कि टू रुपीज वाले और फाइव रुपीज वाले होंगे। अब क्या फोर्टी फाइव कंप्लीटली डिविजिबल है सेवन पे, यानी कि फाइव और टू के सम पे? फोर्टी फाइव कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है सेवन पे, ये कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है सेवन पे, ये डेसिमल में आंसर देगा, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। तो ऑप्शन सी को भी आप क्रॉस कर देंगे, तो पीछे एक ही ऑप्शन बच जाएगा, तो वही हमारा आंसर होगा। उसको हम चेक भी कर लेते हैं।
ऑप्शन डी में कह रहा है कि वन कॉइन, तो रुपीज टेन वाला मैं वन कॉइन ले लेता हूं, बाकी मेरे पास कितने कॉइन्स बचेंगे? फिफ्टी में से अगर वन कॉइन चला, फोर्टी नाइन कॉइन्स कौन से होंगे? टू और फाइव वाले। अब आप ये देखें कि रेशियो का सम करें फाइव और टू सेवन, क्या फोर्टी नाइन इस सेवन पर कंप्लीटली डिविजिबल है? जी बिल्कुल है, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन होता है। तो इसका मतलब है कि वन वाला बिल्कुल ठीक बैठ रहा है, तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक कर देंगे, फोर्टी नाइन कर देंगे। फोर्टी नाइन कॉइन्स कैसे डिवाइड होंगे टू रुपीज वाले में और फाइव रुपीज वाले में? आप फोर्टी नाइन डिवाइडेड बाय सेवन करें, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, फिर सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव और सेवन टू ज़ार फोर्टीन, यानी कि टू रुपीज वाले थर्टी फाइव कॉइन्स हैं, फाइव रुपीज वाले फोर्टीन कॉइन्स हैं और टेन रुपीज वाला वन कॉइन है। आप इन तमाम को वेरीफाई करना चाहें तो वेरीफाई भी कर सकते हैं। सेवेंटी, फोर्टी फाइव ज़ार सेवेंटी, सेवेंटी प्लस सेवेंटी वन फोर्टी और टेन रुपीज वाला वन कॉइन है, वन फोर्टी प्लस टेन वन फिफ्टी और टोटल वैल्यू भी हमारे पास वन फिफ्टी ही थी। तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक कर देंगे कि हमारे पास जो टेन रुपीज वाले कॉइन्स हैं वो एक हैं। तो इस तरह कुछ क्वेश्चंस में आप ऑप्शंस को वन बाय वन यूज करके भी अपने यूज करके भी अपने आंसर पर पहुंच सकते हैं पहुंच सकते हैं। अब इसी पार्ट से रिलेटेड आप लोगों के लिए पास्ट पेपर के क्वेश्चन के अंदर से एक क्विज है। A boy is having rupees two eighty from coins of two, five and ten. He has a total of 60 coins. If the ratio of 2 and 5 coins is 3 coins. अब आप वीडियो को इधर पॉज करें और ट्रिक सॉल्यूशन ही फॉलो अप करते हुए इस क्वेश्चन को सॉल्व करें और नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आप लोगों के क्या आंसर्स आए हैं। नीचे आपको चार ऑप्शन भी शो किए गए हैं, थ्री, सिक्स, फाइव या फिर फोर। अब इनमें से जो ऑप्शन करेक्ट होगा वो आप कमेंट सेक्शन में हमें बताएंगे। जो students HAT, GATE, USAT and NET exams के लिए हमारा one on one online coaching session join करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बेस्ट लेवल प्रिपरेशन ऑफर किए जाएंगे किए जाएंगे। Thank you for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care.